हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। अचानक दो महीनों से चल रहा किसान आंदोलन वायलेंट हो जाता है और 26 जनवरी के शुभ अवसर पे एक भीड़ Red fort के अंदर घुसती है और अपना झंडा गाड़ देती है। यह कैसे पॉसिबल है? How is this possible? और कौन इसके पीछे रिस्पॉन्सिबल है? तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आज पूरे गहराई से जानने की कोशिश करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करता हूं, आप केवल मेरे बातों पे ध्यान दीजिएगा। तो जैसे कि आप लोग जानते होंगे दोस्तों कि कई हफ्तों से किसान और सरकारों के बीच फार्म हाउस लेकर बातचीत हो रही है, लेकिन अभी तक जो है सो कोई फैसला सामने सही सही निकल के नहीं आया है। इसी के बीच 26 जनवरी के शुभ अवसर पे किसानों ने सरकार को बताया कि वे अपने ट्रैक्टर परेड निकालना चाहता है अपने प्रोटेस्ट को जताने के लिए। तो ये बात आपको सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा, लेकिन आपको सुप्रीम कोर्ट ने भी इंटरफेयर करने से क्या कर दिया, मना कर दिया। तब जाके आपको सरकार और दिल्ली के पुलिस भी जो है सो एग्री हो गया और कहा चलिए ठीक है, लेकिन आपका बात मानेंगे हम, लेकिन मेरा भी एक क्या है शर्त है। तो इसका शर्त यही था दोस्तों कि वो थ्री रूट्स के बारे में जो है सो बताया आपको और कहा कि इसी रूट से जो है सो आपको ट्रैक्टर निकालनी है, और सभी किसान जो है सो इससे सहमत भी हो गए। लेकिन अचानक क्या हो गया आप जो है सो खुद जानते होंगे। कुछ फार्मर्स जो है सो अपना दिशा बदल दिया और जो है सो सीधा Red fort की ओर जो है सो चले गए। वहां जाने के बाद थे उसे तोड़ा, उसे पार करके दूसरे सड़क पे चले गए और दिल्ली के अंदर भी चले गए।
कोई गेट्स आप
पुलिस ने रोकने के लाठी चार्ज किया, वहां पे काफी ज्यादा जो है सो लड़ाई झगड़ा जो है सो क्या हो गया, उत्पन्न हो गया दोस्तों।
फेंका लिए आप
तो यहाँ पे बात ये उत्पन्न होता है कि ये आखिर सबसे पहले किसने ये वायलेंस शुरू किया था। तो हमेशा के लिए ये आपको बताना क्या है, इम्पॉसिबल है कि ये सर्वप्रथम किसने शुरू किया था। लेकिन एक बात आपको मानना पड़ेगा कि जो कुछ ही फार्मर्स जो है सो Red fort के अंदर गया और अपना झंडा क्या कर दिया, गाड़ दिया। क्योंकि बहुत सारे किसान ऐसे थे जो पूरे शांतिपूर्वक थे और बोल रहे थे कि ऐसे आप, ऐसे आप नहीं करो, ये करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन तब पर भी वो नहीं माना, सीधा Red fort के अंदर घुसा और अपना झंडा क्या कर दिया, गाड़ दिया। तो इसमें जो है सो कुछ जो है सो मीडिया वाले जो है सो कुछ गलत जो है सो अफवाह न्यूज़ जो है सो दिया है दोस्तों। उस न्यूज़ के बारे में मैं आप लोगों को बताता हूं। तो न्यूज़ क्या दिया है आपको, तो कुछ मीडिया वाले जो है सो फेक न्यूज़ में ये बोल रहे हैं कि उसने जो गया Red fort के अंदर गया तो अपना तिरंगा उतार के फेंक दिया और जो है सो खाली स्थान का झंडा क्या कर दिया, गाड़ दिया। तो ये न्यूज़ जो है सो बिल्कुल क्या है दोस्तों, फेक है। और ये न्यूज़ जो है सो दोस्तों बिल्कुल जो है सो क्या है, न्यूज़ है, ऐसा कोई बात नहीं है। वो गया और आपको जो है सो झंडा को गाड़ा, लेकिन तिरंगा को उतार के वो नहीं फेंका है।
और इतना ही नहीं, इतना ही नहीं दोस्तों, वहाँ पे जो भी किसान खड़े थे वो सभी किसान उसको उसको जिस प्रकार वो इशारा कर रहे थे वैसे लगा कि उसको रोक रहे थे कि ऐसे करने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन मेरा यह मानना है कि आखिर आप ऐसा गलती करोगे क्यों? आप Red fort ऐसे पवित्र स्थान पे जिसे देखने के लिए पूरे विश्व का आदमी आता है, वहाँ पे आप कोई सा झंडा आप फहरा दोगे तो ये तो कोई अच्छा नहीं है ना, ये तो बहुत बड़ा गलत है ना। कितना बड़ा गलत है कि आप कोई भी सरकारी दफ्तर पे जाके या कोई सरकारी ऑफिस पे या कोई इतना दर्शनीय स्थल पे, इतना अच्छा स्थल पे जो है सो आप जाके कोई झंडा जो है सो आप फहरा दोगे, कितना जो है सो गलत है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, और मेरा यह मानना है कि जो आदमी, जो इंसान ये काम किया है उसको जो है सो पनिशमेंट मिलना चाहिए। तो अब बात आता है दोस्तों कि वो इंसान कौन है। तो मैं आप लोगों को बताता हूं कि वो इंसान खुद ही जो है सो बोला है कि मैं Red fort के अंदर गया था और झंडा जो है सो फहराया था, लेकिन मैं किसी को जो है सो ये नहीं कहा कि मेरे साथ चलो, मैं किसी को उत्साया भी नहीं, मैं किसी को नहीं किया, मैं गया और Red fort के अंदर जो है सो अपना झंडा क्या कर दिया तो गाड़ गाड़ दिया। वो इंसान खुद ही जो है सो कहा। तो उस इंसान के बारे में जो है सो मैं आप लोगों को बताता हूं और आप लोग जानते होंगे, वो इंसान है आपको पंजाबी एक्टर Deep sidhu. Deep sidhu, वही Deep sidhu, वही Deep sidhu दोस्तों जो 2019 के लोकसभा के इलेक्शन में सनी देओल को जो है सो सपोर्ट कर रहे थे और, और वो बीजेपी के टिकट से क्या कर रहे थे, वो लड़ रहे थे। अब यहाँ पे ये बात आपको जो है सो उठता है कि इसे क्या बीजेपी ही ने भेजा था, ये बोलना क्या होगा, बहुत गलत होगा दोस्तों, ये हम नहीं कह सकते हैं। इसलिए नहीं कह सकते हैं क्योंकि आप लोग जानते हो कि राजनीतिक है, पॉलिटिकल एक ऐसा चीज है जिसमें दल बदल होता ही रहता है, कब कहाँ पे बदल जाए ये कभी भी नहीं कहा जा सकता है, कभी भी नहीं कहा जा सकता है। वैसे आप इसका फोटो देख सकते हो Deep sidhu को कि नरेंद्र मोदी के साथ भी है, अमित शाह के साथ भी है और देओल फैमिली के साथ भी जो है सो इसका फोटो है पंजाबी एक्टर Deep sidhu के के साथ जो है सो। और इतना ही नहीं दोस्तों, वहां का जितने भी किसान थे उसको रोकने का बहुत कोशिश किया और अपना जो है सो जब झंडा जो है सो वो गाड़ रहे थे उस समय में जो है सो फेसबुक पे जो है सो लाइव भी जो है सो दिखा रहे थे सबको कि इस प्रकार जो है सो लाइव भी स्ट्रीम वो कर रहे थे दोस्तों। तो जब वो इतना करने के बाद जब जो वो आया तो इतना करने के बाद उसको जो है सो ढेर सारा जो किसान के लीडर थे वो उसको बोले कि तुम ये क्या कर दिया। तो जब इससे पूछा कि तुम ये क्या क्यों किया, ये करने की कोई जरूरत नहीं था, तो उसके पास जो है सो कुछ बोलने का शब्द नहीं था और सीधा जो है सो वहां से वो क्या हो गया तो नौ दो ग्यारह हो गया, वहां से वो भाग गया दोस्तों। तो मेरा यही मानना है कि ऐसा गलती नहीं करना चाहिए कि कोई भी सरकारी ऑफिस हो या इतना अच्छा इतना देखने वाले जो है सो Red fort को देखने के लिए पूरे विश्व का आदमी आता है और उस पर जो है सो कोई झंडा लहरा देना, ये कहाँ का जो है सो निर्णय है, ये बहुत जो है सो क्या है, गलत है दोस्तों। तो I hope दोस्तों ये छोटा सा वीडियो लेक्चर आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा। तो फिर मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।